Welcome back, मैं हूं मानसी और आप सभी देख रहे हैं Sea Lord News. आइए जानते हैं क्या है आज विदेशों से मुख्य खबरें। जयशंकर यहां ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका के विदेश मंत्रियों के साथ मेलबर्न में 14 फरवरी को चौथे क्वाड बैठक में भाग लेंगे। इस बैठक में covid19 महामारी, क्रिटिकल टेक्नोलॉजी, क्लाइमेट चेंज सहित क्षेत्रीय मसलों पर बातचीत की जाएगी। चीन की राजधानी बीजिंग 2021 तक दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों में शुमार थी। शहर में इस कदर प्रदूषण था कि तियानमेन स्क्वायर से आसपास की इमारतें, चारों ओर फैली पहाड़ियां और हरे-भरे पेड़ भी धुंध के कारण नजर नहीं आते थे। इस वजह से विंटर ओलिंपिक के खटाई में पड़ जाने का भी खतरा था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। बीजिंग की हवा इन दिनों इतनी स्वच्छ है कि ओलिंपिक में हिस्सा ले रहे खिलाड़ी दूर से ही शहर के चारों ओर पहाड़ों और हरी भरी वादियों को देख सकते हैं। अमेरिका में covid19 थमने का नाम नहीं ले रहा। covid19 महामारी के शुरुआत के बाद से बच्चों के संक्रमित होने का अब तक का सबसे ज़्यादा चौंकने वाला आंकड़ा दर्ज किया गया है, जिसमें 1.2 करोड़ से ज़्यादा बच्चे कोरोना महामारी से संक्रमित पाए गए हैं। इजराइल ने बुधवार सुबह एक बार फिर सीरिया के खिलाफ एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया है। इजरायली सेना ने हमले की पुष्टि की है। सेना ने कहा है कि यह हमला मंगलवार देर रात नार्दर्न इजराइल पर सीरिया की तरफ से किए गए एंटी-एयरक्राफ्ट मिसाइल अटैक का जवाब है। सीरिया ने मिसाइल हमले से इनकार किया है।